हेलो फ्रेंड्स जोती भाटी यूटूब चनल पर आपका स्वागत है फ्रेंड्स हमें से पहले जुरियां लटकी वी स्कीन जाईयां आना आजकर आम समस्या हो गई है माथे आखों के नीच्यों चेर पर पड़ी जुरियां बूढर भद्धा दिखाती है इसलिए इससे चुटकारा पाने के लिए हम महेंगे ट्रेटमेंट वे प्रोडक्ट पर पैसे खर्च करते हैं हाला कि इससे हमें कोई खास फरक दिखाई नहीं देता ऐसे में आप घ्रेलू चीजों से बना फेस पैक लगा कर इस मस्या से निजात पा सकते हैं इसका कोई साइड एफेक्ट भी नहीं होगा यह पैक तवचा में कोलेजन का लेवल बढ़ाता है और उसे पोशन देता है इस पैक से आप सिरफ जूरियां ही नहीं बलकि अन्या एंटी एजिंग प्रोब्लम जैसे लूज स्कीन, पिग्मेंटेशन, डाक सरकर, ड्राइनस से भी बचे रहते हैं साथ ही इसमें मजूद विटामिन E चेहरे की चमक बढ़ाने और से स्वस्त रखने में भी हैल्फूल है फ्रेंड्स इस पैक के बारे में जानने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है यदि आपने मेरे चैनल को अब देख सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर ले साथ ही बेल पट्न पर भी क्लिक कर ले मेरी हेल्फ और ब्यूटी से रिलेटिर वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आएप जानती इस एंटी एजिंग पैक के बारे में इस पैक को बनाने के लिए हमें चाहिए एक चमच चावल का आटा चावल में विटामिन B का अच्छा सोर्स होता है साथ ही एंटी उक्सिटन पर पट्टी होती है चावल काटा स्कीन के लिए टोनर का काम करता है यह समय से पहले आने वाली जुरियों को दूर करके स्कीन को टाइट करता है साथ ही स्कीन को मौश्चराज कर ड्राइनस को दूर करता है चावल काटा डेट सेर्स को रिमूव करने में भी हैल्फुल है अब हम एड़ करेंगे एक चमच दूद, दूद नेचल कलिंजर की तरह काम करता है, दूद में मजूर लेक्टिक कैसी स्किन को फेर, सोप्ट और समूथ मुद बनाने में हैल्फुल है, दूद हमारे स्किन को लाइटन करता है, साथ ही डेट से इसको भी रिमूग करता है साथ हम एड़ करेंगे एक चमच गुलाब जल, गुलाब जल स्किन को मुष्राज करता है, चेरे के रिंकल्स को जल्दी रिमुव करता है, साथ ही स्किन के पेच बैलन्स को बनाए रखता है, जिससे स्किन यंग बनती है, गुलाब जल ओपन स्पोर्स को रिमुव करने में भी हेलफुल है। पुलाब जल टोनर की तरह काम करके स्किन को मुश्राज करता है। अब हम इसमें मिलाएंगे 4-5 बुंदे बदाम तेल की। बदाम के तेल में मजूद विटामिन E स्किन को सॉप्ट और हेल्दी बनाता है। बदाम अपने एंटियोक्षन परबर्टी के कारन चेहरे पर जल्दी जुरिया नहीं आने देता। साथ ही डेट सेल्स को रिमूव करके स्किन को भी टाइट करता है। बदाम का तेल स्किन से एकने, पिंपल्स, फाइन लाइन्स, डाग स्पोर्ट्स को रिमूव करने में भी हेल्प करता है। साथ ही हम एड़ करेंगे हाप चमच ऐलोवेरा जल। एलोवेरा जल स्किन क्लिंजर के रूप में काम करके स्किन की धूल मिट्यादी को साफ करता है। स्किन के मोश्राजर को बनाए रखता है। एलोवेरा में मजूद विटामिन C और E स्किन को हाइडरेट रखते हैं। अब इन सभी को अच्छे से मिला लेंगे। आप देख सकते हैं मैंने सभी को अच्छे से मिला लिया है। अब इस पैक को अपने फेस और गर्दन पर लगाकर 15 मिंट के लिए छोड़ दें। और 15 मिंट बाद पाने से चेहरा और गर्दन साफ कर लें। इस रेमडी को वीक में दो से तीन बाद जरूर यूज करें। इसके रगर यूज से आपके चेहरे पर अमेजिंग रल देखने को मिलेगा। फ्रेंड्सों मीदे आपको वीडियो हेल्फूल लगियोगी। थेंक्स फोर वचिंग मै वीडियो।